गुद आफ्टरनून तीचा गुद आफ्टरनून बच्चों क्योंकि कर छुट्टी है तो मैंने सोचा आज मैं आपकी आकस्मित परीख शालूंगी महात्मा गांधी के उपर आप सभी ने महात्मा गांधी के बारे में पढ़ा है देखते हैं कितनों कोवे याद हैं कौन बता सकता है कि वे कब जन में थे तीचर क्योंकि हम उनकी 150 में वर्ज कांट मना रहे हैं उनका जम 2 अक्टूबर 1889 और बंदर गुजरात में हुआ था बहुत बढ़िया अब बताईए कि हम अभी भी गांधी जी को क्यों याद करते हैं वे हमारे राष्ट बिता हैं उन्होंने हमें ब्रेटेश राज से मुक्त कराया था अहिंसा और सवेनए अवग्या अंदोलन लेकिन सवेनए अवग्या अंदोलन एक कारण के लिए 1930 में भात्मा ने डांडी मार्च से इस अंदोलन की शुरुवात की लेकिन आपने कभी सोचा है कि उन्होंने डांडी मार्च के दोरान 390 किलोमीटर की पदियात्रा कैसी की? क्योंकि बैशरीर से चुस्त दुरुस्त थे बिल्कुल ठीक और उनके शारीरिक तथा मानसिक फिट्निस ने उन्हें एक बुलंद नेता बनाया तीचर, गांधी जी जैसे नेता बनने के लिए हमें क्या करना होगा? उसके लिए आपको अपने शरीर और मन को स्वस्थ रखना होगा गांधी जी के सिध्धानतों के तीन मुख्य स्तम्भ थे शारीरिक सक्रियता, संतुलिक आहाद और स्मच्छता हमें प्रते दिन व्यायाम करना चाहिए ये चलना, दोडना, तैरना या खेल हो सकता है एक स्वस्थ तन मन के लिए प्रते दिन आच से नो घंटे सोना अनिबार्य है मुझे सोना बहुत अच्छा लगता है लेकिन हमारा स्वस्थ हमारे खान पान पर भी निर्भर करता है तो बताईए आप सभी को क्या खाना पसंद है? मुझे बर्गर, समोसा, पिज़ा, आईस क्रीम और चिप्स खाना पसंद है सबको ये खाना अच्छा लगता है लेकिन ये हमारी स्वस्थ के लिए अच्छा नहीं है और कभी कभार ही खाना चाहिए गांधी जी कहते थे कि भोजन हमेशा स्वस्थ वर्धक और प्राकृतिक होना चाहिए जैसे फल और सबजियां पौश्टिकता से भरपूर होते हैं लेकिन मुझे मास मचली भी अच्छा लगता है गांधी जी अपने आपको शाकाहारी खाने तक सीमित रखते थे लेकिन ये दिया आप बहुत सारे पत्तेदार सबजियां खा रहे हैं तो आप मचली मास भी खा सकते हैं मुझे ये भी पता है कि गांधी बहुत कम खाते थे और संयम से रहते थे बिल्कुल सही, संयम अती महत्वपूर्ण होता है शराब और तंबाकू हमारे शरीर को बहुत नुकसान पहुचाते हैं और हमें उनसे बचना चाहिए अब परिशान ना हो टीचर हम बचन देते हैं कि हम संबाकू, शराब और अन्य नशे से मुक्त और स्वस्त जीवन जीएंगे मुझे आप सब पर बहुत गर्व है यह बचन आपको स्वस्त रखेगा और कैंसर, डायबिटीज, दिर की बिमारियां, हाइपरटेंशन इत्यादी से मुक्त रखेगा जी टीचर उन्होंने ये भी कहा था कि हमें हमारे समाज और वातावरन का भी खयाल रखना चाहिए एक स्वच्छ वातावरन, मलेरिया, डायरिया और सांस की बिमारियों को फैलने से रोकता है गांधी जी बिमारियों के निवारन में खास विश्वास रखते थे अब पता चला कि गांधी को क्यों महात्मा कहते थे वे एक खुश मिजाज और शांती प्रिय व्यक्ती थे हां, गांधी रोज एक घंटे के लिए ध्यान में बैठते थे तनाव से मुप्ते स्वस्त जीवन जीने के लिए जाने का बक्त हो गया है, लेकिन याद रखिये हमने आज जो सीखा है वहां आपको जीवन में उन्नती की ओर ले जाएगा कल छुट्टी का आप सब आनंद ठाईए जी डीचर, और क्योंकि कल गांधी जेनती है हम अपने जीवन को भैतर बनाने के लिए कल से ही शुरुवात करें हमने का आप से ही शुरुवात करें